वैशाख में सुनी जाने वाली पीपल पथवारी की कहानी। पीपल पथवारी की कहानी वैशाख में कही और सुनी जाती है। स्नान और पूजा के बाद पीपल पथवारी की कहानी अवश्य ही सुने। इसी से वैशाख स्नान की पूजा पाठ का पूर्ण फल मिलता है मित्रों। पीपल पथवारी की कहानी आज हम आपसे शेयर कर रहे हैं। एक गुजरी थी, उसकी बहू। एक समय की बात है, एक गुजरी थी, वह अपनी बहू को कहती थी, जाकर तू दूध और दही बेचा। दूध दही बेचने के बाद जितने पैसे मिलेंगे वह मुझे लाकर देना। बहू बेचारी सीधी सादी थी, उसे दूध दही बेचना नहीं आता था। वह दूध दही को लेकर चल पड़ी। चलते चलते उसने देखा वैशाख के महीने में औरतें पीपल सींच रही हैं, वहीं बैठकर पूजा पाठ कर रही हैं, कथा कहानी सुन रही हैं। वह भी औरतों के पास जाकर बैठ गई और बोली, बहन आप यह सब क्या कर रही हो? औरतें बोली, वैशाख का पावन महीना चल रहा है, हम पीपल पथवारी सींच रहे हैं। उन सभी औरतों को पीपल पथवारी सींचता देखकर बहू के मन में भी पीपल पथवारी सींचने की भावना आई। जब औरतें गई तो उसने कहा, पीपल पथवारी आपको सभी औरतें तो जल से सींचती हैं, लेकिन मैं आपको दूध और दही से सींचूंगी। उस गुजरी की बहू ने पीपल और पथवारी में दूध और दही दोनों सींच दिए। अब तो उसका हर रोज का नियम बन गया। वहाँ पर वह जाकर बैठ जाती। वैशाख के महीने में औरतें पीपल पथवारी सींचने के लिए आती। सभी तो पानी से पीपल पथवारी सींचती, लेकिन बहू हर रोज दूध और दही से पीपल पथवारी सींचती, उनके साथ मिलकर पूजा पाठ करती और जाकर कथा कहानियाँ सुनती। पूरा महीना बीत गया। सासू ने कहा, बहू दूध और दही बेचकर आती है, पैसे दे। बहू बोली, माँ जी महीने के आखिरी में दूंगी। पूरा महीना बीत गया। अब सासू के डर के मारे बहू पीपल पथवारी के पास ही बैठी रही। उसे डर था यदि वह घर जाएगी तो बहू सास उसे पीपल पथवारी तो सास उससे दूध दही के पैसे मांगेगी। तब वह पीपल से बोली, मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैं क्या करूं? पीपल ने कहा, यह पत्थर डंडे पान पत्ते पड़े हैं, वह ले जा और गुल्लक में रख देना। जब सास ने पूछा पैसे लाई है, तो गुजरी ने कहा, मैंने पैसे गुल्लक में रखे हैं। तब सास ने गुल्लक खोलकर देखा तो सास देखती ही रह गई, उसमें हीरे मोती जगमगा रहे थे। पत्थर डंडे और पत्ते धन में परिवर्तित हो गए। सास बोली, बहू इतना धन कहाँ से लाई? तब बहू ने आकर देखा तो बहुत धन पड़ा है। तब गुजरी ने कहा, सासू जी मैंने तो एक महीना दूध दही से पीपल की पथवारी में सींचा था और मैंने उससे धन मांगा तो उसने मुझे पत्थर डंडे बत्ते दे दिए और मैंने गुल्लक में रख दिए और वह सब हीरे मोती बन गए। तब सासू जी ने कहा, अब की बार मैं भी पथवारी सींचूंगी। सासू भी वैशाख के महीने में दूध दही बेचने जाती, हांडी धोकर पीपल पथवारी में रख आती। बहू से कहती, तू मेरे से पैसे मांग। बहू ने कहा, क्या कभी बहू भी सास से पैसे मांगती है? सास बोली, तू मेरे से पैसे मांग। तो बहू ने सास से दूध दही के पैसे मांगे तो सासू जी पीपल पथवारी पर जाकर धरना देकर बैठ गई। तो डंडे पत्ते पान भाटे उसे भी पीपल पथवारी ने दिए और कहा, गुल्लक में रख देना। बहू ने गुल्लक खोलकर देखा, उसमें कीड़े मकोड़े चल रहे थे। गुजरी ने सास से कहा, यह क्या है? सास देखकर बोली, पीपल पथवारी ने तेरे को तो अन्न धन दिया, मुझे कीड़े मकोड़े दिए। तब सब बोले, बहू तो सत से सींचती थी, सासू जी धन की भूख से सींचती थी, इसीलिए हे पथवारी माता, जैसे बहू को दिया वैसे सबको देना, जैसे सासू को दिया वैसे किसी को मत देना। यह थी पीपल पथवारी की कहानी। आशा है आपको पीपल पथवारी की कहानी पसंद आई होगी।
वैशाख के महीने में पूजा पाठ के बाद पीपल पथवारी की कहानी हर रोज सुनने से प्रभु कृपा प्राप्त होती है। बोलिए पीपल महाराज की जय। आपको कहानी अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe. Thank you.